असली एक चुटकूला याद आ रहा है सुनेगा? हाँ सुना देख ठीक है लो सुनो एक लरकी थी और एक लरका था दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे एक दिन लरकी के पीता जी उस लरके से बता है क्या पुछते हैं कि तुम मेरी बेटी से कब से फ्यार करते हो? तो लरका जवाब देता है पिछले साथ महीने से तो उसके पीता जी बोलते हैं हम कैसे मालने कि तुम साथ महीने से मेरी बेटी से प्यार करते हो? तो पता है लगी का वक्का बोलता है बोलता है ठीक है बस दो महिने और रुक जाओं अपने आप येकिन हो जाएगा हाई गाईज मैं राजन कुमार और आप देख रहे आपका अपना भजपूरी इंडिया हमारे दबंग एश्टार खेसाडी भईया का एक फिल्म आने वाली है जिसका फर्स्ट लुक जारी किया गया है उस फर्स्ट लुक को देखने के बाद बस हम इतना ही बोलेंगे यार कमाल हो गया धमाल हो गया धोती फार के रुमाल हो गया इस फर्स्ट लुक का क्या लुक है यार देखो तनी के ध्यान से देखो लिख के रखलो यह फिल्म न लव एश्टोरी होने वाली है और यह लवे स्टोरी फिल्म अपने आप में भी एक स्टोरी होगी मानना परेगा भाई यसी फिल्म को मानना परेगा लगतार एक पर एक धमा के दार फिल्म लेकर आ रही है बस दूख इस बात का है कि नाम कहीं और से लिया जा रहा है सल्मान खांड की यह फिल्म थी चोरी चुपके चुपके जोकी फिल्म बहुत ही अच्छी है बहुत ही परिवारिक फिल्म थी बाकि हमारी भजपूरी भी किसी से कम नहीं है का असली केवल नाम नकली होता है अरे का हो गया नाम लिया जा रहा है कोई दिकत नहीं सोचो तनिक दिमाग लगाओ भाई पहले कि हमारी भजपूरी कहां शूट होती थी किस तरह का वस्तर पर नाया जाता था यानि के ड्रेस किस तरह का होता था अब कि हमारी भजपूरी कहां शूट हो रही है लंदन जैसे सवरों में शूट हो रही है इतना चेंज आया है हमारी भजपूरी में कोई बात नहीं आती शुंदर है फर्स्ट लुक में गौर कीज़ेगा क्या चीज़ दिखाया गया है खेसारी भया है ना जो बैठे हुए हैं गाल पे हात रखकर और मुस्कार हैं और हमारी हीरोई जी है शहर अपसरा जो खेसारी भया को देख रही है गाल फूला कर भया इसकी कहानी न मसाले दार होने वाली है क्योंकि कि यह फिल्म लबेश स्टौरी होने वाली है और इस फिल्म में खेसारी भईया नोटी-नोटी हर्कत करते हैं नजर आएंगे इसका अंदाज़ा हम लोगे को फॉर्स्ट लुक से ही पता चलता है बात करें श्टार कास्ट के बारे में तो खेसा फिल्म आया है हम गारे के वह फिल्म लंदन में शूठ किया गया था और उससे पहले एक और फिल्म कि भूहिव लंदन में ही वहाल में फिल्मों के बारे में और बात करें मुजोक्य डारेक्टर के बारे में फिल्म डारेक्टर के बारे में और इसके राइटर के बारे में तो वो है रजनिश मिश्रा जी इन्होंने मुजिक भी दिया है लिखा भी है इस कहानी को और डारेक्ट भी खुद ही किये हैं तो भाईया इसका फर्स्ट लुक ना सोसल मीडिया पर जाएगा और कुछ दिन बाद रिलीज भी हो जाएगा तो खेसारी फैंस के लिए ये एक सब्राइज है तो जीतने भी खेसारी फैंसे हम अनुरोध हरना चाहते हैं कि जो भाई हमारी इस चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले कि आपका भाई वसपूरी के हो तो एक लाइक की जगा चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए चलिए अब मिलते हैं अगले वीडियो में जबता के लिए जाहिल चाहारा